इनके माता पिता दोनों का इनकम और दोनों की प्रॉपर्टी को अगर आप जोड़ भी देंगे तो वो संपत्ति जो बनती है वो दो करोड़ से ज्यादा नहीं बनती है। लेकिन Sambhavi Chaudhary जो कि चौथे चरण में लोकसभा चुनाव चौथे चरण में बिहार के Samastipur Loksabha क्षेत्र से एलजेपी के टिकट पर लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं, मात्र 25 साल के हैं, उनके अकेले की संपत्ति दो करोड़ रुपए से ज्यादा है। और उसमें अगर आप उनके पति की संपत्ति को जोड़ दीजिएगा, मतलब कि पूरे परिवार की संपत्ति को अगर आप जोड़ दीजिएगा तो वो लगभग पांच करोड़ हो जाता है, जबकि इनके पिता उनकी संपत्ति पूरे परिवार की संपत्ति दो करोड़ रुपए भी नहीं है। संभवी संभवी सिर्फ अपने संपत्ति के मामले में अपने पिता और माता से आगे नहीं है, बल्कि सालाना आय के मामले में भी संभवी अपने पिता से आगे निकल चुकी है। अशोक चौधरी का सालाना आय 2022 में जो उन्होंने हलफनामा दिया है उसके अनुसार मात्र 20 लाख रुपए और उनकी बेटी का सालाना आय उनतीस लाख रुपए है। बेटी का सालाना आय पिछले पांच सालों में छह गुना बढ़ा है और दामाद का नौ गुना बढ़ा है। और अशोक चौधरी का कितना बढ़ा है? पिछले 12 सालों में चार गुना भी नहीं बढ़ा है। अशोक चौधरी ने जो पिछले साल 2023 में बिहार विधान परिषद को अपने हलफनामा खुद दिया था, प्रॉपर्टी का पूरा ब्यौरा दिया था, क्योंकि सभी नेता को देना होता है, सभी एमएलसी को देना होता है, तो उस प्रॉपर्टी के ब्यौरे में उन्होंने बताया था बिहार विधान परिषद को कि उनकी और उनकी पत्नी और उनके जो दो बच्चे हैं, चारों की संपत्ति को अगर मिला देते हैं तो टोटल संपत्ति होता है पौने दो करोड़ के आसपास। दस साल पहले जब अशोक चौधरी 2010 में बिहार विधानसभा का चुनाव लड़ रहे थे बिहार के बरबीघा विधानसभा क्षेत्र से, तब उन्होंने जो चुनाव आयोग को अपना हलफनामा दिया था उसमें जो संपत्ति का ब्यौरा दिया था उसके अनुसार उनकी उस समय यानी कि आज से 14 साल पहले उनकी संपत्ति थी उनसठ लाख तिरपन हजार आठ सौ सैंतालीस रुपए, जो कि पिछले 12-13 सालों में बढ़ करके मात्र चार गुना, चार गुना भी नहीं बढ़ा है, क्योंकि अभी पौने दो करोड़ हुआ, उस समय साठ लाख के आसपास थी। बीस इक्कीस बाईस का यह ब्यौरा है, बिहार विधान परिषद के आंकड़ा जो दिया गया है। उनकी पूरी संपत्ति दो करोड़ भी नहीं है। जबकि ये भी ध्यान रखिएगा कि अशोक चौधरी के पिता महावीर चौधरी भी कोई छोटे मोटे आदमी नहीं थे, आठ बार विधायक रह चुके थे, बिहार सरकार में मंत्री रह चुके थे, और उसके अलावा जो शांभवी के पिताजी हैं वो भी विधायक रह चुके हैं, एमएलसी रह चुके हैं, उसके अलावा बिहार सरकार में मंत्री रह चुके हैं, कोई छोटा मोटा मंत्री नहीं, शिक्षा मंत्री जैसे बड़े ओहदे पर रह चुके हैं। लेकिन इन सबके बावजूद, दादाजी का इनकम, पिताजी का इनकम, सारा इनकम होने के बावजूद अशोक चौधरी का आय और संपत्ति आज तक दो करोड़ से ज्यादा नहीं हो पाया है। लेकिन बेटी की कमाई पढ़ाई करते हुए भी तीस लाख सालाना तक पहुंच गया और कुल संपत्ति दो करोड़ से ज्यादा हो गया। बेटी दामाद दोनों को मिला दीजिएगा तो ये हो जाता है चार करोड़ चौवन लाख छह हजार सात सौ उन्नीस रुपए। Sambhavi Chaudhary की एक साल की कमाई पिछले साल, पिछले पांच सालों में लगभग छह गुना बढ़ी है। इनके पति की लगभग नौ गुना बढ़ी है, जैसा मैंने आपको बताया पांच ही साल में।
साल 2018-19 में जब शांभवी बीए की पढ़ाई कर रहे थे तब उनका सालाना आय था पांच लाख सात हजार पांच सौ अंठानवे रुपये, एक साल की कमाई। और 2022-23 में जब वो सोशोलॉजी से डी स्कूल से एमए कर रहे थे, एमए उसी साल उन्होंने कंप्लीट किया है, तो उस साल उनकी कमाई है उनतीस लाख निन्यानवे हजार छह सौ तीस रुपये, यानी कि पूरे 30 लाख, मतलब लगभग पांच दशमलव इक्यानवे प्रति गुना की वृद्धि हुई है 5 सालों में संभवी के हर साल के इनकम की। इसी तरह से इनके पति का भी उठा लीजिए, Sayaan Kunal जिनका नाम है, उनका 2018-19 में एक साल में इनकम था मात्र चार लाख तिरपन हजार सात सौ इकसठ रुपए, यानी कि 18-19 में सयान का जो इनकम था वो संभवी से कम था, उनका 5 लाख से ज्यादा था, इनका 4.5 लाख ही है। और इनका 4.5 लाख से ये 2018-19 में बढ़ करके 2022-23 में बढ़ के सीधे हो जाता है छियालीस लाख छियानवे हजार नौ सौ बीस रुपए, यानी कि लगभग 47 लाख रुपए। यानी कि पति की आय में इनकम लगभग आठ दशमलव छह चार गुना की वृद्धि हुई है। अब किसी नौकरी में इतना प्रमोशन या इनकम इंक्रीमेंट तो कभी मिल नहीं सकता। हिंदुस्तान में तो कोई ऐसी कंपनी होगी नहीं जो 5 साल में 9 गुना आपका इंक्रीमेंट कर दे, सैलरी बढ़ा दे। पता नहीं शायद दुनिया में कोई कंपनी ऐसी हो और वहाँ ये लोग काम कर रहे हैं तो हम नहीं कह सकते हैं। लेकिन जब इनसे अगर आप पूछिएगा, जो कि चुनाव आयोग पूछती है कि आपका इनकम का सोर्स क्या है, तो इनके अनुसार, Sambhavi Chaudhary के अनुसार इनका सोर्स जो ऑफ जो इनकम है वो है बैंक में जो इसके पैसे रखे हुए हैं, इनके अकाउंट में पैसे रखे रहते हैं, उस पर जो इंटरेस्ट मिलता है वो एक सोर्स इन्होंने बताया है। और दूसरा सोर्स बताया इन्होंने कि इनके पास जो प्रॉपर्टी है, यानी कि जो बिल्डिंग वगैरह होगा इनके पास, उससे इनको रेंट मिलता है। अब अगर उस इस इस रेंट को और इनके इनकम जो आप ये बता रहे हैं इंटरेस्ट से मिलता है, उसको भी अगर आप सही से एनालाइज कीजिएगा तो वहां भी आपको झोल नजर आ जाएगा। Sambhavi Chaudhary के अकाउंट में आज की डेट में लगभग 35 लाख रुपए हैं। तो कोई भी बैंक नॉर्मली 5% इंटरेस्ट रेट उससे ज्यादा नहीं देता है। तो अगर 35 लाख का 5% अगर करेंगे, 7% भी करेंगे तो 2 लाख रुपए बनता है। आप 10% ही कर लीजिए तो 3.5 लाख रुपए ज्यादा बनता है। ज्यादा से ज्यादा इनको इंटरेस्ट पे 3.5 लाख रुपए मिलेगा। जो इनके नाम पर प्रॉपर्टी है उन, उसके बारे में इन्होंने खुद कहा है कि उनकी प्रॉपर्टी 42 लाख रुपए उसकी कीमत है। अब 42 लाख रुपए की प्रॉपर्टी के ऊपर कितना मैक्सिमम आ सकता है रेंट? 26 लाख रुपए का रेंट तो नहीं आ सकता है। 29-30 लाख रुपए इनका इनकम है, 3.5 लाख रुपए आप माइनस कर दीजिए उसमें से जो इनको आता है बैंक से, अगर 10% कोई दे रहा है बैंक तो फिक्स डिपॉजिट भी कर रखा है इन्होंने तो।
बचा 26 लाख रुपए। तो 42 लाख रुपए का कोई बिल्डिंग है जिसकी कीमत 42 लाख रुपए जिस बिल्डिंग को हो और उससे 26 लाख रुपए एक साल में ही रेंट आ जाए, ऐसा अगर कोई प्रॉपर्टी कहीं भी हिंदुस्तान में है तो उसका पता जरूर इन लोगों को बताना चाहिए। बहुत लोग होंगे जो 42 लाख रुपए इन्वेस्ट करके और 26 लाख रुपए महीना, 27 लाख रुपए सालाना कमा लेंगे, आराम से बैठ के जीवन विश्वास काटेंगे। तो ये बात तो विश्वास करने लायक लग नहीं रहा है। और अगर संभवी का बाकी का 26 लाख रुपए कहां से आता है ये हमें नहीं पता है, तो आपको भी नहीं पता होगा संभवतः। ये तो संभवतः सिर्फ और सिर्फ Sambhavi Chaudhary ही बता सकती है, या फिर उनके पति बता सकते हैं, या फिर नहीं तो उनके ससुर, या नहीं तो माता पिता बता सकते हैं, दूसरा तो कोई बता नहीं सकता है। लेकिन News Hunters को इतना तो जरूर पता है कि Sambhavi Chaudhary की जो खोट है, जो लोचा है, वो सिर्फ कमाई में नहीं है बल्कि इनकी पढ़ाई में भी झोल है। शांभवी जब 2020-22 के दौरान दिल्ली के डी स्कूल, मतलब कि दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से एमए की पढ़ाई कर रहे थे, सोशोलॉजी में एमए कर रहे थे, तभी ये सालाना 14 लाख रुपए से 15 लाख रुपए कमा रहे थे। हमें भी, हमने भी दिल्ली में पढ़ाई किया है, कोई डी स्कूल में सोशोलॉजी करके, एमए सोशोलॉजी करके 14-15 लाख रुपए सालाना कमाई कर ले, ये तो शांभवी को पूरे देश के युवाओं को, कम से कम डी स्कूल के युवाओं को तो बताना ही चाहिए, क्योंकि डी स्कूल के युवा बहुत बेरोजगार होते हैं। 14-15 लाख रुपए उनको पढ़ाई करते करते इनकम हो जाएगा। और शांभवी ये भी नहीं कह सकती है कि 2021-22 में या 20-21 में उन्हें बैंक पे इंटरेस्ट इतना पैसा मिल जाता था, या फिर उनके पास कोई प्रॉपर्टी थी उससे उनको रेंट मिलता था, क्योंकि इनके नाम पर जो पटना में एक विक्रम में प्रॉपर्टी है जिनके बारे में इन्होंने बताया है 42 लाख रुपए का, वो इन्होंने फरवरी मार्च 2022 में खरीदा है। तो जब ये एमए कर रहे थे तब इनके पास वो प्रॉपर्टी नहीं थी, तो फिर ये जो 14 लाख रुपए इनके आए हैं इनकम 2021-22 में, वो कहां से आए हैं? वो प्रॉपर्टी से तो, रेंट से तो हो नहीं सकता है। इनके अकाउंट में भी Sayaan Kunal के साथ भी इनकी शादी 2022 में हुआ है, तो वो भी नहीं हो सकता है। इनके अकाउंट में भी उस समय अशोक चौधरी जब अपना हलफनामा देते थे तो उसमें अपनी तीनों बेटियों का ब्यौरा देते थे कि उनके पास कितनी प्रॉपर्टी है, कितना उनके बैंक के अकाउंट में पैसा पड़ा हुआ है, और उसको अगर आप खंगालेंगे तो इनके अकाउंट में, शांभवी के अकाउंट में पाँच छः लाख, सात सात लाख से मैक्सिमम ज़्यादा कभी नहीं होता था। अब 7 लाख रुपए के ऊपर 12 लाख, 14 लाख या 7 लाख रुपए ही कौन सा बैंक दे देगा इंटरेस्ट, क्योंकि आपके पास कोई प्रॉपर्टी तो है नहीं, प्रॉपर्टी आपके पास 2022 में आया है, रेंट तो उसके बाद मिलेगा आपके ऊपर, आपको मिलेगा। तो ये इनकम का लोचा और पढ़ाई का लोचा इनका बहुत अजीब सा है, इसे आप खुद समझिए, हमारे पास तो इसे समझने का कोई लॉजिक मिल नहीं रहा है। फिलहाल अगर आपको वोट देना है तो सारी जानकारी इकट्ठा करके सब कुछ पता करने के बाद सोचिए, समझिए, सोचने समझने के बाद ही अपना फैसला लीजिए कि आपको किसे वोट करना है। हर व्यक्ति के, हर उम्मीदवार के को के हर पक्ष को समझिए। सवाल आपका भी है, आपके लोकतंत्र का भी है और हमारे लोकतंत्र का भी है, इसलिए बने रहिए News Hunters के साथ। नमस्कार।